हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक डेली टेस्ट सीरीज में। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा RSCIT exam के लिए, जिसमें से पांच क्वेश्चन आने के पक्के चांस है। तो दोस्तों इन दस क्वेश्चन को अच्छी तरह से रट लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं कहना चाहता हूँ, अगर आप इसी तरह की एजुकेशन रिगार्डिंग वीडियो सबसे पहले पाना चाहते हो तो आपको वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का निशान दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह की बेल आइकन आ जाएगी, आप इस पर क्लिक कीजिए। इससे क्या होगा फ्रेंड, हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे इसी तरह की, तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगी। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, टेलीफोन लाइन पर डिजिटल डाटा भेजने के लिए ब्लैंक का उपयोग किया जाता है। नीचे ऑप्शन है, चलिए उसे पढ़ लेते हैं। पहला ऑप्शन है A modem, B LAN, C scanner, D pen drive. तो चलिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पहले का, वो हो जाएगा ए मोडेम। तो चलिए मैं आपको यहाँ दूसरे क्वेश्चन के लेके चलता हूँ। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चलिए इसे पढ़ते हैं। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू का हिस्सा है। सीपीयू की आपको फुल फॉर्म आनी चाहिए। सीपीयू की फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बता देता हूँ। तो दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी A L U. A L U की फुल फॉर्म क्या होती है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, और उसी के साथ है सी you. Okay, तो चलिए मैं आपको यहाँ तीसरे क्वेश्चन को लेकर चलता हूँ। तो दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। तो चलिए पढ़ते हैं, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा मैं इसको आपको जूम आउट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, एक व्यक्तिगत सूचना प्रबंधक है जिसका उपयोग मुख्य रूप से ईमेल एप्लीकेशन में किया जाता है और इसमें कैलेंडर, कार्य प्रबंधक, नोट लेने, पत्रिका और वेब ब्राउजिंग भी शामिल है। तो चलिए इसके ऑप्शन पढ़ते हैं, फिर आपको राइट आंसर बताएंगे। पहला ऑप्शन है A M S Excel, B M S Paint, C M S Outlook, D M S Access. तो दोस्तों राइट आंसर बताने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूँ, आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिए ताकि मुझे पता चल सके जो आपकी तैयारी है वो किस प्रकार से है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी एम एस आउटलुक, ठीक है। तो दोस्तों चौथा क्वेश्चन है, मान लें कि एक डायरेक्टरी में उप डायरेक्टरी और कुछ फाइलें हैं। जब भी आप उस डायरेक्टरी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करते हैं तो क्या होता है, ठीक है। नीचे ऑप्शन से फिर इसका राइट आंसर बताता हूँ। तो दोस्तों नीचे ऑप्शन है ए, केवल डायरेक्टरी के अंदर की फाइल स्थानांतरित हो जाती है, केवल डायरेक्टरी के अंदर की उप डायरेक्टरी स्थानांतरित हो जाती है। सी ऑप्शन है डायरेक्टरी के अंदर की फाइलें और डायरेक्टरी स्थानांतरित हो जाती है। डी ऑप्शन है डायरेक्टरी स्थानांतरित हो जाती है लेकिन स्रोत फाइल स्थानांतरित नहीं होती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है। चलिए आपको पाँचवें क्वेश्चन को लेकर चलता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आपको दस में से कितने भी क्वेश्चन आते हैं तो ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे मुझे पता, पता चल सके जो आपकी तैयारी है वो किस प्रकार से है। अगर आपके दस में से छः क्वेश्चन राइट होते हैं तो आपकी तैयारी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों छठा क्वेश्चन है, ब्लैंक विशेष रूप से उपयोगी है यदि दस्तावेज लगभग पूरा हो गया है और आप अन्य लोगों के साथ संशोधन और प्रतिक्रिया करने के लिए कम रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसका नीचे ऑप्शन है, चलिए पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है track changes, B scan disk, C Windows hello, D pivot table. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ट्रैक चेंज, ठीक है।
तो दोस्तों छठा क्वेश्चन है, एम एस आउटलुक 2010 में बैकअप और पुनर्स्थापना प्रक्रिया के सही चरण क्या हैं? तो दोस्तों ऑप्शन पढ़ लीजिए आप आराम से, आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं ऑप्शंस। तो दोस्तों मैं इसका सीधा राइट आंसर बता देता हूँ। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ठीक है। आउटलुक 2010 में बैकअप और पुनर्स्थापना प्रक्रिया के सही चरण होते हैं। सबसे पहले आउटलुक में पहले अपनी सामग्री को P S T dot P S T file के रूप में निर्यात करें, ठीक है। आप यहाँ एक्सपोर्ट करनी है पहले, फिर आपको एक ही बार में अलग अलग कंप्यूटर पर या किसी अन्य प्रोफाइल में सभी को आयात करने हैं, यानी कि इंपोर्ट कर लेने हैं। इस प्रकार से जो है ये बैकअप की प्रक्रिया के चरण होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं आपके सातों क्वेश्चन को लेकर चलता हूँ। तो दोस्तों सातों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, थोड़ा सा जूम आउट करके बता देता हूँ। तो दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, आप अपनी प्रेजेंटेशन में सभी स्लाइड्स के थंबनेल को आसानी से इन्हें पुनः व्यवस्थित करने के लिए ब्लैंक में देख सकते हैं। नीचे ऑप्शन है A slide show view, B slide sorter view, C animation view, D review. तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी स्लाइड शॉर्टर व्यू, ठीक है। आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो दोस्तों आठवां क्वेश्चन है, एम एस पावर पॉइंट में वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो शुरू करने के ब्लैंक शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन है शॉर्टकट कुंजी से। अगर आपने शॉर्टकट कुंजी वाली वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से देख लो। तो दोस्तों नीचे ऑप्शन है A control plus F five, B shift plus F five, C control plus shift plus F five, D उपयोग में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B shift plus F five. तो दोस्तों नौवां क्वेश्चन है, ब्लैंक का प्रयोग एक वेब पेज बनाने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों नीचे ऑप्शन है A H T M L, B F T P, C H T T P, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एच टी एम एल, ठीक है। तो दोस्तों आपको एच टी एम एल की फुल फॉर्म आती है तो कमेंट बॉक्स में दीजिए, मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चन ने सही आंसर दिया एच टी एम एल की फुल फॉर्म, ठीक है। दसवां क्वेश्चन है, आपको कर्सर के दाईं ओर वर्णों को हटाने में कौन सी कुंजी सक्षम बनाती है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है तो आप इसमें कंफ्यूज ना रहे, ठीक है। पहला option A and B back space, C home, D delete. तो दोस्तों बैक बैक स्पेस से क्या होता है, बैक स्पेस से तो ये दोस्तों हाँ, जो आपकी बाएं तरफ की जो वर्ण होते हैं वो डिलीट होते हैं, और जो आपके ऑप्शन है डी डिलीट, इससे क्या होता है दाईं ओर के जो भी वर्ण होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं, यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। इस प्रकार से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है।